Welcome back to Mera Apna School. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं बेटा आप लोग? सब खैरियत से हैं? तो चलिए शुरू करते हैं। आ, शुरू तो हम कर चुके थे exactly propagation and reflection of light के चैप्टर के अंदर थ्रू आउट सारी कंप्लीट थ्योरी को हमने डिस्कस किया। Then फिर उसके बाद प्रॉब्लम uh, जो एक्सरसाइज के एंड में होती है उस प्रॉब्लम से रिलेटेड भी दो प्रॉब्लम्स हम करके आ चुके हैं। और आज के इस टॉप आज की इस वीडियो के अंदर जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो होगी एग्जैक्टली प्रॉब्लम नंबर थ्री। स्क्रीन पर मौजूद सवाल पढ़ना शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें हमें क्या दिया गया है, क्या निकालना है और क्या बताया जा रहा है। चलिए शुरू करते हैं, प्रॉब्लम को पढ़ना शुरू करते हैं। An object is situated at a distance of 20 centimetre from a concave mirror. Simply कहा गया एक ऑब्जेक्ट है जिसकी प्लेसमेंट की गई है कॉन्केव मिरर के इन फ्रंट तकरीबन 20 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर। Is that better कि हम डायग्राम भी, एक रफ डायग्राम भी बना लें, ठीक है। डायग्राम नेसेसरी तो नहीं होती, लेकिन क्योंकि डायग्राम अगर बनी हुई होती है तो उससे हमें न्यूमेरिकल ज़्यादा बेहतर क्लियर हो जाता है और जो कंफ्यूजन होती है वो भी इसमें सॉल्व हो जाती है। चलिए, ये हमारे पास सिंपली एक कॉन्केव मिरर है। हमें पता है कॉन्केव मिरर की जो आउटर साइड होती है वो पॉलिश्ड होती है और इनर साइड जो होती है वो उसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है। जो इसका फ्रंट होगा एग्जैक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमेशा मिरर का फ्रंट कहलाता है। तो ये आपके पास कॉन्केव मिरर का फ्रंट पार्ट जो है वो हम यूज़ करेंगे। अब आ, हमें ये पता है एग्जैक्टली ये मिरर का जो सेंटर है वो पोल कहलाएगा। यहाँ कहीं फोकस होगा और फोकस जितने डिस्टेंस पर होगा फ्रॉम the pole उतने ही डिस्टेंस को हम आगे बढ़ाकर फोकस से सेंटर ऑफ कर्वेचर रखेंगे, ठीक है। अच्छा, कहा गया था कि ऑब्जेक्ट को आपने 60 सेंटी सॉरी 20 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर रखना है। 20 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर आपने ऑब्जेक्ट की प्लेसमेंट करनी है। तो आ, हम ले लेते हैं यहाँ कहीं विद इन the focus नहीं, between focus and centre of curvature हम ऑब्जेक्ट रखते हैं, ठीक है। और एग्जैक्टली इसको स्केल से मेजर तो नहीं करने वाले, एक रफ डायग्राम है, समझ लेते हैं कि ऑब्जेक्ट तकरीबन इस वक्त जो है वो फ्रॉम the mirror 20 centimetre के डिस्टेंस पर है। अच्छा, अब ऑब्जेक्ट पे पड़ने वाली जो भी लाइट होगी वो लाइट रे ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट होकर सामने मिरर पर पड़ेगी और मिरर से वापसी आने पर इमेज आपको फॉर्म करके देगी। तो ये हमारे पास हम दो रेज लेते हैं हमेशा से और उनके दरमियान जो भी इंटरसेक्शन पॉइंट होता है वहीं पर आपका इमेज फॉर्म होता है। ये आपके पास पहली रे आ गई जिसे मैंने प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रखा हुआ है। अब क्या होगा exactly after the reflection focus से गुजर जाएगी, इसका पाथ एकदम स्ट्रेट होगा, ठीक है। तो ये आपके पास फोकस से गुजर गई। सेकंड रे हमारे पास ऑप्शन और बहुत सारे हैं, लेकिन मैं सेकंड रे यहाँ पर जो ले रहा हूँ वो पोल पर जाके स्ट्राइक करा रहा हूँ, ठीक है। अगर पोल पर स्ट्राइक करती है, जितना एंगल ऑफ इंसिडेंस बनता है इस रे का, उतना ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बनाकर वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो ये आपका इमेज कहीं यहाँ जाकर बन रहा है, ठीक है। तो अब आप ये सपोज कर लें ये एंगल हमेशा सेम रहेगा। सेकंड रे हमारे पास ये हो गई। अच्छा, यहाँ मेंशन कर लेते हैं ये आपका ऑब्जेक्ट है और यहाँ इमेज हमारे पास फॉर्म हो गया। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमें दिया गया है 20 सेंटीमीटर, तो ये आपका object distance from the pole कितना होगा, 20 सेंटीमीटर। चलिए प्रॉब्लम नंबर 3 थी ये, तो एग्जैक्टली प्रॉब्लम नंबर 3 की हेडिंग डाल देते हैं। डेटा, जो वैल्यूज, जो इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है उसे आप, आ, यहाँ एक्सट्रैक्ट करके एक जगह कलेक्ट कर लो डेटा के अंदर। आपको बताया गया कि ऑब्जेक्ट का distance from the, uh, concave mirror कितना होगा, 20 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ भाई ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमारे पास 20 सेंटीमीटर है जो गिवन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Find the nature and the position of the image. हमें नेचर भी निकाल के देनी है और साथ-साथ पोजीशन भी, यानी लोकेशन एग्जैक्ट कहाँ पर इमेज फॉर्म होगा वो इमेज का डिस्टेंस भी निकाल के देना है। तो एग्जैक्टली जो निकालना होता है उसे रिक्वायर्ड की हेडिंग के नीचे लिखा जाता है। तो यहाँ पर आपको एक तो नेचर बतानी है इमेज की, ठीक है, और वो कैसे पता लगेगी, एट the end जो हमारे पास इमेज का डिस्टेंस आएगा उससे हम पता लगाएंगे कि हमारे पास नेचर क्या है इस इमेज की। दूसरा इमेज डिस्टेंस भी निकाल के देना है। इमेज डिस्टेंस को कैसे कहा गया, इमेज डिस्टेंस को कहा गया पोजीशन, ठीक है। पोजीशन का मतलब होता है एग्जैक्ट, uh, एग्जैक्ट लोकेशन, ठीक है, ऑफ the image जो है वो भी आपने निकालनी है, ये रिक्वायर्ड पर आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। If the focal length of the mirror is 15 centimetre, mirror से बनने वाला जो फोकल, यानी इस मिरर को, इस मिरर का जो, जो फोकल लेंथ होगी इस मिरर की फ्रॉम the वो डिस्टेंस जो फोकस से लेकर पोल का होता है उसे हम फोकल लेंथ कहते हैं, जो यहाँ पर दिया गया है तकरीबन 15 सेंटीमीटर के बराबर है। तो हम ले लेते हैं यहाँ पर हमारे पास फोकल लेंथ मौजूद है 15 सेंटीमीटर के बराबर। कैलकुलेशन पर जाते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए और सोचना शुरू कर देते हैं कि कैसे सॉल्व होगा। प्रीवियसली जितने न्यूमेरिकल्स अभी तक हमने किए हैं उसके अंदर सभी के अंदर हमने मिरर इक्वेशन यूज की है। यहाँ पर भी एग्जैक्टली मिरर इक्वेशन ही यूज होगी। Object distance, focal length, image distance, इन तीनों के रिलेशन की हम बात कर रहे हैं और इन दोनों के रिलेशन का जो रिलेवेंट फार्मूला हमने ड्राइव किया था वो मिरर इक्वेशन ही थी। तो एग्जैक्टली यहाँ पर हम, uh, फाइंड आउट करने जा रहे हैं फॉर क्यू, हम क्यू निकालने जा रहे हैं, इमेज डिस्टेंस निकालने जा रहे हैं और यूजिंग मिरर फार्मूला ठीक है, और मिरर फॉर्मूला होता क्या है, one upon F is equal to one upon P plus one upon Q. Means reciprocal of focal length is equal to the sum of object distance, reciprocal of object distance and the reciprocal of image distance. <coughs> अच्छा, यहाँ पर एक और वे, एक इजीएस्ट वे मैं आप लोगों को और भी समझाता हूँ। देखिए, हमें जो चीज़ निकालनी है ना, एक और तरीका देखो, हम नॉर्मली इससे पहले जो न्यूमेरिकल करके आए थे उसमें हमने क्या किया, वैल्यूज जो दी गई थी उसे डायरेक्टली इस मिरर के फॉर्मूले में डाल दिया और, अ, फिर उसके बाद उसका एलसीएम वगैरह लिया, सॉल्व किया और रिजल्ट निकाल लिया। ठीक है, वो भी बहुत आसान था। कहीं पर बच्चे एलसीएम करते हुए फंस, फंस रहे होते हैं, कहीं पर बच्चों को, अ, यहाँ पर कंफ्यूजन ना हो, तो एक और वे हमारे पास होना चाहिए इसी न्यूमेरिकल को सॉल्व करने का। वो क्या हो सकता है कि पहले फॉर्मूले में से आप उसे अलग कर दें जो चीज़ आप, जो आपको निकाल के देना है। जैसे हमें इमेज डिस्टेंस निकाल के देना है तो इस फॉर्मूले से इमेज को आप बिल्कुल अलहदा रखें, बाकी सारी वैल्यूज को दूसरी तरफ लेके जाएं। तो एग्जैक्टली यहाँ ऑब्जेक्ट डिस्टेंस का कोई काम नहीं है क्योंकि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहाँ पर प्लस हो रहा है, दूसरी तरफ आके फोकल लेंथ के साथ क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके पास इमेज डिस्टेंस अलग हो गया जो हमें निकालना था। ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा और मजीद इसको सिंप्लीफाई करते हैं। अच्छा, अब अगर यहाँ इन दोनों का एलसीएम लिया जाए तो एग्जैक्टली ये कोई नंबर तो है नहीं, ये हमारे पास सिंपलिफिकेशन यानी, अ, सिंबल्स हैं डिफरेंट चीज़ों के, तो हमारे फोकल लेंथ और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दोनों को ही हम एलसीएम के तौर पर रख देंगे। ठीक है, अब एलसीएम जब वन ओवर एफ के साथ सॉल्व होगा तो जो फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ से फोकल लेंथ कैंसिल हो जाएगी, यहां पर आपके पास ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आएगा। और जब आपने यही एलसीएम जो कि एफपी है उसको आपने अगर वन अपॉन एफ पी के साथ सॉल्व किया तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कट जाएगा और बचेगा हमारे पास एफ वन अपॉन क्यू। ठीक है, चलिए अब उसके बाद मजीद और क्या किया जा सकता है, और ये भी कर सकते हैं हम, आ, बस इसको यहीं पर रहने देते हैं, उसके बाद अब वैल्यूज पुट करना शुरू करते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमारे पास 20 है तो यहाँ पर 20 आ जाएगा। फोकल लेंथ हमारे पास 15 सेंटीमीटर दी गई थी हमें, वो हमने रख ली 15, और फोकल लेंथ दोबारा आपने रखनी है 15। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की वैल्यू भी दोबारा पुट करनी है जो कि 20 के बराबर है। वन अपॉन क्यू आ गया। सॉल्व करें 20 माइनस 15, यहाँ से 5 बचेगा और 15 अपॉन 20। ठीक है, ये फिलहाल मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा क्योंकि कैंसिल किया जा सकता है। देखें फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। ठीक है, अब इजी हो गया। एग्जैक्टली 3 को 20 से मल्टीप्लाई किया तो थ्री ट्वेंटी ज़ा ट्वेंटी को 3 टाइम्स अगर मल्टीप्लाई किया जाए या 20 को 3 टाइम्स रखा जाए तो क्या होगा, 60 होगा ना, थ्री ट्वेंटी ज़ा सिक्सटी। तो ये आपके पास वन अपॉन क्यू, अब क्रॉस कर दें, क्यू वन से मल्टीप्लाई होके क्यू आ जाएगा और 61 से मल्टीप्लाई होके 60 आ जाएगा। यूनिट सेंटीमीटर ही रहेगा। यूनिट बेटा कभी मत भूला करो लिखना, यूनिट मस्ट भी लिखा करो क्योंकि एग्जैक्टली यूनिट के भी मार्क्स होते हैं। तो ये आपके पास क्यू आपके पास इमेज डिस्टेंस है जो कि 60 सेंटीमीटर आ गया।
चलें, ये यहाँ तक हमने पोजीशन बता दी। नेचर कैसे बताओगे? एग्जैक्टली 60 सेंटीमीटर प्लस या माइनस, कौन सा साइन आपको यहाँ दिख रहा है? एग्जैक्टली प्लस में है ना, पॉजिटिव में है, तो पॉजिटिव साइन शो कर रहा होता है कि ये इमेज जो होगा वो कौन सा होगा, रियल होगा। तो यहाँ हम लिख देंगे नेचर जो है हमारे पास इमेज की वो क्या बनकर आई है, नेचर हमारे पास रियल इमेज है, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं रियल इमेज, ठीक है। चलिए अब जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लें और इसे अपने पास रजिस्टर पर या कॉपी <laughs> पर उतार दें ताकि आप लोग की एक अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए इसकी। और चलिए गुड, ओके, चलिए फिर इंशाल्लाह अब दोबारा मुलाकात होगी, ठीक इसके बाद आने वाले, अ, न्यूमेरिकल को लेकर सॉल्व करेंगे हम। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़।